नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं संगीता गुप्ता आपका स्वागत करती हूँ इस सेशन में। तो आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ और स्टमक रिलेटेड इश्यूज़, इनका चक्रा से क्या कनेक्शन है, इनको हम एनर्जी के थ्रू कैसे जल्दी हम ठीक हो सकते हैं। तो आपका स्वागत करती हूँ Sangeeta Healing Temples में। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर आपको पसंद आए तो। अगर आपके लिए इन्फॉर्मेशन अच्छी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब। तो डायबिटीज़ जो है it is related to Manipur chakra. हमारे स्टमक रीजन में जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है वहाँ पे पेनक्रियाज होते हैं। तो पेनक्रियाज, लिवर और ये सारे के सारे जो हैं डाइजेस्टिव सिस्टम, स्मॉल इंटेस्टाइन, बड़ा इंटेस्टाइन, आंतें, ये सारे के सारे ऑर्गन्स हमारी डाइजेशन, हमारी पाचन क्रिया को रेगुलेट करते हैं। और पाचन क्रिया जो होती है वो कनेक्टेड होती है मणिपुर चक्रा से। तो मणिपुर चक्रा जो है उसका रंग जो है वो पीले रंग का होता है। तो और ये इसमें का जो एलिमेंट है वो फायर एलिमेंट है। आपने सुना होगा कि खाना पचाने के लिए एक जेठाग्नि होती है जो पचाती है, एज पर आयुर्वेदा। आयुर्वेदा में जेठाग्नि बोला गया, अग्नि। तो अग्नि यानी फायर एलिमेंट। तो जो मणिपुर चक्रा है उसका काम है कि आपने जीवन में हर चीज़ जो भी आपको मिला है, जो इमोशनली भी आपको जीवन में मिल रहा है, उसको पचाना। खाने को तो पचाना ही है, बट जीवन जो आपको दे रहा है उसके साथ आप एकाकार हो जाएं। तो जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं या जो लिवर इश्यूज, लिवर साइरोसिस और ये सब होता है, तो देखिए हम मेडिकल साइंस के जीवन में जी रहे हैं, तो मेडिकल साइंसेस का तो हमें लेना ही लेना है इलाज, हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते। हम केवल एनर्जी वर्क पर जीवित नहीं रह सकते। तो वो अगर हम ले ट्रीटमेंट के साथ साथ अगर हम एनर्जी वर्क करते हैं तो जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उनसे हम बच जाते हैं। तो अगर हम अपने मणिपुर चक्रा पे भी काम कर रहे हैं, डॉक्टर के भी जा रहे हैं, इंसुलिन वगैरह का भी ध्यान दे रहे हैं, इमोशनल जो इमोशंस हैं हमारे मणिपुर चक्रा से कनेक्टेड, अगर उनका भी ध्यान दे रहे हैं तो एक होलिस्टिक हीलिंग होती है जो आपको साइड इफ़ेक्ट से बचाती है और आप जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं। मेरे कुछ क्लाइंट्स हैं जिन्होंने अपनी डायबिटीज़ को काफ़ी कंट्रोल कर लिया है और मिरेकुलसली एक जो क्लाइंट थे उन्होंने डायबिटीज़ को पूरी तरह से ठीक भी कर लिया था, जो बहुत रेयर होता है, बट उनकी लगन और उनकी मेहनत है, ये मैं अप्रिशिएट करूँगी। वो रेगुलरली हीलिंग लेते थे हमसे और ख़ुद भी हीलिंग करते थे।
और अपनी डाइट का ख्याल, अपनी वॉक्स और ये सब तो हमें छोड़ना ही नहीं है। तो जो इमोशन होता है मणिपुर चक्रा का, वो होता है फियर। तो जो लोग अक्सर मेरे पैंतीस साल के इस करियर में मैंने देखा है कि जो लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं, बहुत सारे फियर्स को पकड़े हुए होते हैं, भय को पकड़े होते हैं, तो उनका मणिपुर चक्रा इम्पैक्टेड हो जाता है। तो और वहाँ पे आपको इश्यूज आती हैं लिवर की, पेनक्रियाज की और पाचन शक्ति, कब्ज़, ये सब इश्यूज होती जाती हैं। एंग्जाइ एंग्जाइटी इश्यूज होने लगती हैं या बर्पिंग होने लगती है या लोगों को एसिडिटी की भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो एसिडिटी वगैरह की जो प्रॉब्लम है, इसका मतलब हमारा ये चक्रा इम्बैलेंस हो गया। ये चक्रा जब इम्बैलेंस होता है जब आप बहुत ज़्यादा फियर में डूबे हुए होते हो, जब आप बहुत ज़्यादा फियर, डरे डरे जा रहे हो, डरे जा रहे हो कॉन्स्टेंटली आप अननोन चीज़ों से। अभी रिसेंटली मेरी एक मेड है जो मेरे यहाँ बहुत ही प्यारी बच्ची थी और काम करती है, उसको हर समय डरी रहती थी, हर समय उसके दिमाग में चलता रहता मेरा पति मुझे छोड़ देगा, मेरा पति, क्योंकि उन लोगों की इंटर रिलीजन मैरिज हुई थी तो इस वजह से वो बहुत डरी रहती थी क्योंकि लड़के के माँ बाप उसके फेवर में नहीं थे। तो मैं उसको बोलती थी प्लीज़ तू फियर की इश्यूज निकाल दे, रिलैक्स रहे, वो तेरे से प्यार करता है, तेरे साथ ही रहेगा। बट वो शादी के बाद उसने एक साल के अंदर अंदर अपने स्टमक में इतनी सारी डिजीज़ क्रिएट कर ली अपने फियर की वजह से। आ, उसको लिवर की इश्यूज आ गई, उसको आ, ये डायबिटिक हो गई विद इन वन ईयर, साथ में उसके इन्फेक्शंस हो गए स्टमक में, एसिडिटी हो गई और इस समय वो लड़ रही है अपनी हेल्थ के साथ और हर समय फीवर, क्योंकि हर समय एंगर, इरिटेशन, जो गुस्सा होता है वो एंगर का रूप ले लेता है और वो जो है फीवर में मैनिफेस्ट करता है। तो जो लोग बहुत ज़्यादा शरीर से अपना गुस्सा नहीं निकाल पाते तो वो बॉडी पे इम्पैक्ट आता है गुस्से का। तो फीवर होना भी एक सिम्टम है एंगर का, क्योंकि हीट है, हीट बढ़ती जा रही है बॉडी में, गुस्सा बढ़ता जा रहा है, इमोशंस बढ़ते जा रहे हैं, तो वो फियर का जो हमारे इमोशंस हैं वो हमारी बॉडी में बीमारी का रूप ले लेते हैं। तो हमारे जो फियर का जो इमोशन है वो मणिपुर चक्रा से संबंधित है। अगर आप कॉन्फिडेंस रह कॉन्फिडेंट रहते हैं, अगर आप पॉजिटिव रहते हैं और खुश रहते हैं तो मणिपुर चक्रा बहुत अच्छा काम करेगा। अगर आप देखोगे तो पेट की प्रॉब्लम्स आपको नहीं आएंगी, पथरी वगैरह होना।
आपके इस रीजन में। तो ये सब उसी गॉल ब्लैडर में पथरी का बहुत ज़्यादा वो हो जाता है आजकल। गॉल ब्लैडर में पथरी होना आपका डायबिटिक होना, आपका लिवर संबंधित इश्यूज आना, ये बढ़ता चला जा रहा है। क्योंकि लोग एक फाइनेंशियल फियर में रहने लगे हैं तो फाइनेंशियल फियर किसी भी तरह का फियर हो, चाहे वो फाइनेंसेस से लेके फियर हो, चाहे वो रिलेशनशिप को लेके डर हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को रिलेशनशिप से भी संबंधित डर में बैठे होते हैं। तो अपने इन डरों को रिलीज़ करने के लिए मणिपुर चक्रा पे काम करना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपको अपना मणिपुर चक्रा अच्छा स्वस्थ रखना है तो इसके लिए आपने जो है एक तो रेकी करना है मणिपुर चक्रा पे, इसको एक्टिवेट करना है। आप एक क्रिस्टल येलो कलर का सिट्रीन या टाइगर स्टोन पहन सकते हैं, उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं पेट संबंधित प्रॉब्लम्स के लिए। और एफर्मेशन करना है, मतलब अपने आप को जो फियर वाली इश्यूज हैं, इमोशंस हैं, उनको रिलीज़ भी करना है। तो हमारी रेकी की वर्कशॉप में हम वो फियर्स को रिलीज़ करवाते हैं, सबकॉन्शियस माइंड में जो फियर्स रह गए हैं तो उनको छोड़ना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही आप फियर्स को रिलीज़ करते हो, आपकी बॉडी दवाइयों को बहुत जल्दी एक्सेप्ट करती है, आपकी हीलिंग बहुत जल्दी होती है और आप बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप रेकी हीलिंग सीखना चाहते हैं, जो लोग डायबिटिक या पेट संबंधित समस्याओं से जूझ रहे हैं, तो अपने मणिपुर चक्रा को सक्रिय करिए, उसके लिए रेकी हीलिंग सीखिए और हम ऑफ़र कर रहे हैं।